मित्रों, आज के वीडियो में हम आपसे चर्चा करेंगे नेपोलियन की जो प्रमुख विजयें हैं उन विजयों के बारे में, कैसे कैसे उसको सफलताओं पे सफलताएं मिलती चली गई और उसकी क्या ऐसी युद्ध नीति थी जिसकी वजह से उसको सफलता मिली। तो नेपोलियन की विजयों की चर्चा हम उसके काउंसल बनने से शुरू करते हैं। जब वो काउंसल बना 1799, ये वर्ष था 1799 का, जब वो काउंसल के पद पर बना और वो प्रथम काउंसल के रूप में चुना गया। मैंने बताया था संविधान में इस प्रकार की व्यवस्था थी जिससे कि प्रथम काउंसल के पास ज़्यादा अधिकार थे। तो नेपोलियन जब काउंसल बना तो उसका उद्देश्य था उस समय जो डायरेक्टरी गवर्नमेंट थी फ्रांस की, उसकी वजह से फ्रांस में जो अराजकता का वातावरण था उस वातावरण को समाप्त करना, फ्रांस को सुसंगठित देश के रूप में स्थापित करना, प्रशासनिक नियंत्रण अच्छा सा स्थापित हो, क्योंकि डायरेक्टरी गवर्नमेंट एक लचर गवर्नमेंट थी, पूरे देश में कानून व्यवस्था नाम की चीज नहीं रह गई थी। तो नेपोलियन चाहता था कि एक अच्छी व्यवस्थित सरकार स्थापित हो, सुसंगठित केंद्रीय सरकार हो और अराजकता का वातावरण खत्म हो और फ्रांस एक शक्तिशाली राष्ट्र के रूप में स्थापित हो सके, इसके लिए उसको विजय प्राप्त करना था, दूसरे देशों पर सफलता प्राप्त करके अपने शक्ति विस्तार करना था। तो उसका जो, जो उद्देश्य था वो तीन थे। पहले, देश को सुसंगठित करना, सुव्यवस्थित सरकार की स्थापना करना। दूसरा उद्देश्य उसका था फ्रांस को एक शक्तिशाली राष्ट्र के रूप में स्थापित करना और फ्रांस को भविष्य के लिए युद्धों के लिए तैयार करना। अब ये तीनों उद्देश्य कैसे हो सकते थे कि जो फ्रांस में अराजकता थी वो अराजकता समाप्त हो जाए, आर्थिक रूप से फ्रांस शक्तिशाली बन जाए, अर्थव्यवस्था उसकी सुधरे और सेना का निर्माण, एक बड़ी सेना हो जिसके द्वारा वो सफलताएं प्राप्त कर सके। तो उसके उद्देश्यों की पूर्ति के लिए बड़ी सेना की आवश्यकता थी, मजबूत अर्थव्यवस्था की आवश्यकता थी, अराजकता को समाप्त करना था, तभी उसके उद्देश्य पूरे हो सकते थे। और इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए जब वो काउंसिल बना तो उसने पहली बार 1796 में, 97 में उसने इटली पर आक्रमण किया। प्रथम काउंसिल के रूप में उसकी पहली विजय और उसको इटली पर अपार सफलता मिली।
इटली को जीता। पोप को भी नेपोलियन के साथ संधि करनी पड़ी। इटली से बेशकीमती कलाकृतियां, बहुमूल्य वस्तुएं, पैसा और पोप से भी इसको बेशकीमती कलाकृतियां और बहुत सी वस्तुएं मिली। उसके बाद ऑस्ट्रिया को इसने पराजित किया। आपने पूर्व के वीडियो में देखा है कि ऑस्ट्रिया को भी इसने पराजित करके उससे नीदरलैंड का क्षेत्र प्राप्त कर लिया। फ्रांस और ऑस्ट्रिया के बीच कैंपो फोर्मियो की जो संधि हुई थी, उस संधि से ऑस्ट्रिया को लोम्बार्डी और नीदरलैंड फ्रांस को देने पड़े थे। तो इटली पर आक्रमण से सफलता मिली, ऑस्ट्रिया से, पोप से, इन सबसे उसको प्रदेश मिले, बेशकीमती वस्तुएं मिली, इनको पराजित किया। ऑस्ट्रिया और फ्रांस के बीच कैंपो फोर्मियो की संधि 1797 में हुई, जिसमें ऑस्ट्रिया को लोम्बार्डी और नीदरलैंड का जो इलाका था वो फ्रांस को देना पड़ा। तो इस प्रकार इटली पर विजय, ऑस्ट्रिया पर विजय, पोप्स पर विजय और मई 1798 में उसने मिस्र पर आक्रमण किया और मिस्र में भी उसको लगातार सफलताएं मिलती चली गई। नेपोलियन 400 जंगी जहाज और अड़तीस हजार सैनिकों की बड़ी फौज लेकर के जब उसने मिस्र पर आक्रमण किया तो स्पेन, माल्टा, सिकंदरिया इनको जीतता हुआ वो कैरो तक पहुंच गया और जो पिरामिड का युद्ध हुआ उसमें उसको सफलता मिली। तो 1796 से लेकर के 98 तक उसको सफलता पे सफलता मिलती चली गई। मिस्र में वहां पर ब्रिटेन की सेनाओं ने इसको रोका। लॉर्ड वेलेजली और ब्रिटिश नौसेनापति नेल्सन के सेनाओं के साथ इसका मुकाबला हुआ और 1 अगस्त 1798 में नेपोलियन को नेल्सन की सेनाओं ने पराजित किया। लॉर्ड वेलेजली की सहायता नेल्सन को मिल चुकी थी और उस सेना ने, ब्रिटिश नौसेना ने पहली बार नेपोलियन को पराजित किया और उसके बाद नेपोलियन के पैर मिस्र से उखड़ गए और ये वापस फ्रांस आ गया। ठीक, लेकिन फ्रांस में इसका स्वागत एक हीरो के रूप में किया गया। उस समय की जो व्यवस्था थी, उस समय की जो सरकार थी, उस समय की जो लोग थे, वो इसका स्वागत एक शासक के रूप में कर रहे थे और इसको हाथों हाथ लिया।
उसकी इस विफलता ने भी कोई विशेष प्रभाव नहीं डाला। नेपोलियन ने यूरोप में काफ़ी कुछ सफलताएं प्राप्त कर ली थी। उसके सामने एक प्रबल चुनौती थी और वो थी इंग्लैंड को पराजित करने की, क्योंकि इंग्लैंड के हाथों वो पराजित हुआ था तो उस अपमान का बदला भी लेना चाहता था। यूरोप में एक ऐसी शक्ति इंग्लैंड ही थी जो उसके आंखों का कांटा थी, और नेपोलियन जानता था कि इंग्लैंड को पराजित करना इतना आसान नहीं है। क्यों? क्योंकि नेपोलियन के पास इतनी बड़ी नौसेना नहीं थी। वो बात को अच्छी तरीके से समझता था कि ब्रिटेन के पास एक बड़ी नौसेना है। उस नौसेना का मुकाबला करने के लिए पहली शर्त फ्रांस के पास एक नौसेना होनी चाहिए, एक बड़ा जंगी जहाजी बेड़ा होना चाहिए, और उस सेना को सपोर्ट देने के लिए एक नौसेना का जत्था और होना चाहिए जो उसको मदद कर सके युद्ध के समय में। क्योंकि इंग्लैंड एक ऐसा देश था जो द्वीपीय देश है अटलांटिक महासागर में। जरा मानचित्र को आप देखिए। अब अगर किसी भी यूरोपीय देश को या संसार के किसी देश को इंग्लैंड पहुंचना है तो उसके लिए उसके पास नौसेना का एक बड़ा बेड़ा होना चाहिए। बिना बड़े जलयानों के आप वहां पहुंच नहीं सकते। एक बड़ी सेना होनी चाहिए और उस लड़ने वाली सेना को सपोर्ट देने के लिए एक बड़ी नौसेना और भी जरूरी है। तो जंगी बेड़ा एक ऐसा होना चाहिए जो सशक्त प्रतिरोध इंग्लैंड को दे सके, और उस समय नेपोलियन के पास ऐसी नौसेना नहीं थी। इसलिए उसने हाल फिलहाल इंग्लैंड के साथ एक संधि की, उसको कहते हैं ट्रीटी ऑफ आमिनीज या आमिया की संधि। आमीन्स या हिंदी में उसे आमिया की संधि। ये संधि कब हुई थी? 1802 में। देखिए, नेपोलियन ने यहां बड़ी कूटनीति का परिचय दिया। नेपोलियन सोचता था कि इंग्लैंड को तो हराना है, लेकिन वो जानता था कि इस समय उसकी सामर्थ्य ऐसी नहीं कि इंग्लैंड को हरा सके। इसलिए उसने आमिया की संधि करके दोनों देशों के बीच ये समझौता हो गया कि दोनों देशों ने जो दूसरे के प्रदेश जीते हैं उनको वापस कर देंगे और यथावत अपनी व्यवस्था को बनाए रखेंगे। ना तो इंग्लैंड युद्ध चाहता था, ना फ्रांस चाहता था, लेकिन दोनों इस बात को बखूबी जानते थे कि भविष्य में युद्ध समतिया होगा और उस युद्ध को तब तक टालने के लिए उन्होंने ये संधि की थी। दोनों देश इस बात को जानते थे कि संधि अस्थायी नहीं है, यह अस्थायी संधि है, लेकिन इस संधि को दोनों देशों ने कर लिया। एक नेपोलियन की कूटनीतिक सफलता थी।
नेपोलियन था तो महत्वाकांक्षी। इस संधि के द्वारा उसने इंग्लैंड को जरूर रोक दिया, लेकिन उसका जो मन था, जो अत्यंत महत्वाकांक्षी था, वो नहीं रोका। 1803 में, 1803 में उसने पीडमांट को मिला लिया, पीडमांट को फ्रांस में मिला लिया। यही नहीं, स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड के मामले में मध्यस्थता करके उसने हॉलैंड के ऊपर अधिकार कर लिया, हॉलैंड को फ्रांस में मिला लिया। 1803 में हॉलैंड पर अधिकार, पीडमांट पर अधिकार। नेपोलियन ने अंग्रेजों को कमजोर करने के लिए चालें चलना चालू कर दिया। मिस्र में जहां उसको सफलता हाथ लगी थी नेल्सन के नेतृत्व में, वहां उसने अपने दूत भेज करके मिस्र में अस्थिरता पैदा करने की कोशिश की, अंग्रेजों के विरुद्ध लोगों को भड़काने का प्रयास किया और यही काम उसने भारत में भी किया। फ्रांसीसी दूतों के माध्यम से जो भारतीय नेटिव स्टेट थी, जो राजा और महाराजा थे, उनको अंग्रेजों के खिलाफ भड़काने का काम किया। तो नेपोलियन ने अंग्रेजों को अस्थिर करने के लिए उनकी कॉलोनीज में जाकर के इस प्रकार की कूटनीतिक चालों को चलने के लिए अपने गुप्तचर भेजे, अपने दूत भेजे, चाहे वो भारत हो चाहे मिस्र हो। ओके, दूसरी बात, इसी बीच जो उसकी महत्वाकांक्षा थी वो तो परवान चढ़ रही थी। उसने एक जनमत संग्रह करवाया और जनमत संग्रह करके मात्र थोड़ी सी मतों की अधिकता से 1804 में अपने आप को फ्रांस का सम्राट घोषित करवा दिया और स्वयं पोप के द्वारा राजमुकुट प्राप्त कर और तलवार प्राप्त कर अपने को गद्दी का उत्तराधिकारी, योग्य उत्तराधिकारी घोषित करवा लिया। फ्रांस का शासक बन गया। काउंसल से शासक बन बैठा और उसकी विधिक मान्यता भी पोप से प्राप्त कर ली। ये उसकी महत्वाकांक्षा का स्तर था। अब जरा एक बार यूरोप के मानचित्र को देख लीजिए, अच्छी तरह से देखेंगे। ब्रिटेन, स्पेन, पुर्तगाल, फ्रांस, भूमध्य सागर को देखिए। भूमध्य सागर में जिब्राल्टर की खाड़ी, ट्राफलगर, उसके बाद इटली को देखिए, सिकंदरिया को भी देखिए, पूरे यूरोप के देशों की स्थिति को एक बार देखिए, क्योंकि इन स्थानों से आप परिचित होंगे तो जब हम इसका जिक्र करेंगे तो घटनाक्रम को याद करने में सहायता मिलेगी आपको। अब देखिए, नेपोलियन जो था उसने अपनी शक्ति को मजबूत किया और शक्ति को मजबूत करके उसने हैनोवर, हैनोवर पर जिस पर इंग्लैंड का अधिकार था उस पर नेपोलियन ने अपना अधिकार स्थापित कर लिया। और भूमध्य सागर के मुहाने पर देखिए, जिब्राल्टर की खाड़ी के पास ट्रफलगर, ट्रफलगर जो स्थान था उस पर अपना स्थान बनाने के लिए, उस क्षेत्र पर अपना अधिकार स्थापित करने के लिए, जिससे कि इंग्लिश चैनल, इंग्लिश चैनल देखिए ब्रिटेन और फ्रांस के बीच, जिससे इंग्लिश चैनल के रास्ते पर नेपोलियन का आधिपत्य हो जाए, इसके लिए उसने स्पेन के साथ मिलकर के यहां पर अपनी सेनाएं लगा दी। नेपोलियन मतलब फ्रांस और स्पेन ने मिलकर के इंग्लैंड की घेराबंदी करनी चाहिए और ट्रफलगर नाम के स्थान पर एक भीषण युद्ध हुआ। स्पेन और फ्रांस की सेनाएं एक तरफ, इंग्लैंड की नौसेना एक तरफ। नौसेना का सेनापति था नेल्सन। इस युद्ध में नेल्सन यद्यप शहीद हो गया, लेकिन जो 1805 में ये युद्ध हुआ, इस युद्ध में नेल्सन ने इंग्लैंड को सफलता दिला दी। स्पेन और फ्रांस की जो संयुक्त सेना थी उसकी पराजय हो गई और ये नेपोलियन की एक बड़ी हार थी। अब धीरे-धीरे नेपोलियन का विरोध बढ़ने लगा था और 1805 में नेपोलियन के विरुद्ध एक मोर्चा स्थापित हो गया, जिसमें प्रसा, इंग्लैंड, रूस और ऑस्ट्रिया ये देश शामिल हो गए। इसको कहते हैं थर्ड कोलिशन या तीसरा संघ। तीसरे संघ या थर्ड कोलिशन, इसमें कौन-कौन शामिल थे? रूस, प्रसा, ऑस्ट्रिया और इंग्लैंड, ये देश शामिल थे। नेपोलियन के सामने एक बड़ी चुनौती थी इन देशों से युद्ध करके इनके ऊपर विजय प्राप्त करना। अब जब थर्ड कोलिशन बन गया तो इन सभी देशों ने मिलकर के नेपोलियन को घेरने की कोशिश की। सेनापति मैक, इसके नेतृत्व में अस्सी हजार सैनिकों की एक बड़ी सेना उल्म में आकर के जम हो गई, उल्म में इकट्ठी हो गई। देखिए मानचित्र पर बड़ी ऑस्ट्रियाई सेना फ्रांस को चुनौती देने के लिए उल्म में इकट्ठी हो गई। इनको ऐसा एहसास था कि नेपोलियन को पराजित कर दिया जाएगा, लेकिन नेपोलियन बहुत ही शातिर, बहुत ही कूटनीतिक, बहुत ही रणनीतिकार, उसने एक अनजान रास्ते से अचानक आक्रमण करके अस्सी हजार ऑस्ट्रियाई सेना को पराजित कर दिया। तो उल्म के युद्ध में नेपोलियन ने 1805 में उल्म के युद्ध में सेनापति मैक की सेना को पराजित किया और उसके बाद दिसंबर 1805 में, दिसंबर 1805 में फ्रांसीसी सेनाओं ने फिर से बैटल ऑफ ऑस्टरलिट्ज के युद्ध में ऑस्ट्रिया को पराजित किया और इस बार ऑस्ट्रिया की बहुत शर्मनाक पराजय हुई। ये युद्ध था बैटल ऑफ ऑस्टरलिट्ज और इस युद्ध के बाद छोटा पिट तो इतना हतोत्साहित हो गया, उसने कहा कि अब भविष्य में 10 वर्षों तक यूरोप को मानचित्र की आवश्यकता नहीं है। मतलब नेपोलियन की शक्ति की तूती बोल रही थी, नेपोलियन सफलता पर सफलता प्राप्त करता जा रहा था, देशों की सीमाएं मिटती जा रही थी। ऑस्ट्रिया के साथ जो ऑस्ट्रेलिज का युद्ध हुआ उसमें दोनों सेनाओं ने बड़ी बहादुरी से सामना किया, बड़ा भीषण युद्ध हुआ, लेकिन आखिर नेपोलियन की जो रणनीति थी, नेपोलियन का जो सैनिक अनुभव था, सेना संचालन का, आर्टलीज का जो उसका अनुभव था, वो काम आया और नेपोलियन की सेनाएं इस युद्ध में विजयी हुई। नेपोलियन ने अपने सैनिकों की बहादुरी के लिए बड़ी प्रशंसा की। नेपोलियन स्वयं उस जीत से बहुत गदगद था, क्योंकि उस ये एक अभूतपूर्व सफलता नेपोलियन को प्राप्त हुई थी इन चार देशों के परिसंघ के खिलाफ। ऑस्ट्रिया तो हारा ही है, ऑस्ट्रिया का साथ दे रहे रूसी सैनिक वो सब भागे अपनी जान बचा करके। ऑस्ट्रिया को प्रेसवर्ग की एक शर्मनाक संधि करनी पड़ी। ऑस्ट्रिया ने पहले कैंपो फोर्मियो की संधि कर रखी थी, अब उसको दोबारा प्रेसवर्ग की संधि करनी पड़ी और इस संधि के द्वारा ऑस्ट्रिया को और भी अधिक रियायतें फ्रांस को देनी पड़ी। तो ऑस्ट्रिया की दूसरी शर्मनाक हार और ऑस्ट्रिया को प्रेसवर्ग की संधि के लिए मजबूर होना पड़ा। ऑस्ट्रिया के हाथ से कई उसके इलाके निकल गए। अब जरा यूरोप का मानचित्र देखिए। इस युद्ध के बाद, बैटल ऑफ ऑस्टरलिट्ज के बाद फ्रांस का जो प्रभाव क्षेत्र था वो एड्रियाटिक सागर तक, उत्तर में एड्रियाटिक सागर तक फ्रांस की पहुंच हो गई। ये नेपोलियन को बड़ी सैनिक सफलता प्राप्त हुई। नेपोलियन को यही नहीं, नेपोलियन ने चार राजाओं को बनाया। बवेरिया, बर्तमबर्ग, इनकी जो डचीज थी वहां पर उसने राजाओं को बना दिया, राजाओं को पदस्थापित कर दिया। बवेरिया, बर्तमबर्ग, ये जो डचीज थी यहां पर उसने राजा को स्थापित कर दिया। नेपल्स का जो शासक था वो बूर्बो वंश का था, नेपोलियन का विरोधी था। नेपोलियन ने उस बूर्बो वंश के शासक को हटा दिया और अपने भाई जोसेफ को नेपल्स का राजा बना दिया। जोसेफ जो उसका भाई था उसको नेपल्स का राजा बना दिया गया। इसी तरह हालैंड, हालैंड में गणतंत्र था और बटावियन गणतंत्र था। हालैंड के गणतंत्र को समाप्त कर दिया गया जो बटावियन गणतंत्र कहलाता था, और उसकी जगह पर नेपोलियन ने लुई नेपोलियन को हालैंड का शासक बना दिया। तो चार राज्यों के शासक नेपोलियन ने बना दिए। तो हालैंड, नेपल्स, वर्टेमबर्ग, बवेरिया ये सीधे नेपोलियन के नियंत्रण में आ गए। यही नहीं, 1806 में उसने प्रसा को 1806 में जेना के युद्ध में पराजित किया। 1807 में रूस को फ्रीडलैंड के युद्ध में पराजित किया और रूस को इस युद्ध के बाद टिलसिट की संधि करनी पड़ी और उस संधि से रूस को फ्रांस का साथ देने के लिए सहमति अपनी देनी पड़ी। और वो साथ किस तरह का था? पहले तो रूस के जार अलेक्जेंडर और नेपोलियन के बीच इस प्रकार का एक समझौता हुआ कि दोनों देश यूरोप को आपस में बांट लेंगे, पूरे यूरोप को आपस में बांटने का समझौता हुआ। दूसरा, फ्रांस का साथ देने के लिए किसके विरुद्ध? इंग्लैंड के विरुद्ध। नेपोलियन चाहता था कि इंग्लैंड के ऊपर महाद्वीपीय व्यवस्था लागू की जाए, जिसकी शुरुआत प्रसा के जेना युद्ध से चालू हो गई थी। उस बात को उसने बढ़ाया। जार ने अपनी सहमति दे दी कि वो इंग्लैंड के साथ आर्थिक व्यापार नहीं करेगा। तो रूस सहमत हो गया फ्रांस की महाद्वीपीय व्यवस्था में साथ देने के लिए। टिलसिट की संधि के द्वारा ये दो बड़ी शर्तें थी। 1806 में एक और बड़ी बात हुई थी। नेपोलियन ने जब प्रसा को जेना के युद्ध में पराजित किया, उसके बाद जो पहले होली रोमन एम्पायर था, उस होली रोमन एम्पायर की जगह पर अब उसने कन्फेडरेशन ऑफ राइन, राइन परिसंघ की स्थापना कर दी। 1806 में नेपोलियन ने होली रोमन एम्पायर इसको हटा दिया और इसकी जगह पर कन्फेडरेशन Federation of Rhine, Rhine परिसंघ की स्थापना कर दी। और उन राइन परिसंघ के अंतर्गत 16 राज्य आते थे और उन 16 राज्यों की एक डाइट बनाई गई जो फ्रैंकफर्ट में स्थापित थी और उस डाइट को नेपोलियन के अधीन काम करना था। नेपोलियन कन्फेडरेशन ऑफ राइन का संरक्षक बन गया और ये जो 16 राज्य थे, ये 16 राज्यों को एक दूसरे राज्य के समान हितों पर काम करना था, एक दूसरे का सहयोग करना था। इस प्रकार का एक उसने परिसंघ बना दिया। नेपोलियन ने यूरोप के मानचित्र में किस प्रकार का बदलाव किया है, जरा इसको भी देखिए। नेपोलियन ने प्रसा को पराजित कर दिया 1806 में, ऑस्ट्रिया को पराजित कर दिया उसने, जिसके द्वारा उसको प्रेसबर्ग की संधि करनी पड़ी। तो ऑस्ट्रिया और प्रसा को पराजित करने के बाद नेपोलियन ने जर्मनी को तीन भागों में बांट दिया। प्रसा को उत्तरी भाग तक सीमित रहना था, दक्षिणी पूर्वी भाग ऑस्ट्रिया को दिया गया और जो पश्चिमी क्षेत्र था वो लेकर के राइन परिसंघ की स्थापना की गई थी होली रोमन एम्पायर की जगह पर। और होली रोमन एम्पायर का जो सम्राट था फ्रांसिस, उसने 1806 में अपने पद से इस्तीफा दे दिया। इस तरह 1796 से लेकर के 1807 रूस के साथ होने वाली टिलसिट की संधि तक जो नेपोलियन का विजय अभियान था वो सफलता पे सफलता अर्जित करता चला गया और ये सारी सफलताएं उसके नाम से जुड़ती गई। देखिए, समय सबका एक सा नहीं रहता। एक समय था नेपोलियन के साथ सफलताएं थी। 1808 एक ऐसा वर्ष था जहां से नेपोलियन की विजय का जो अभियान था वो रुक सा गया। 1808 में जब नेपोलियन ने पोप को इंग्लैंड के साथ जो उसने महाद्वीपीय व्यवस्था लागू की थी उसको पोप को मानने के लिए भी बाध्य किया। उस समय पोप था पोप पायस। पोप पायस ने उसको मानने से इंकार कर दिया। ऐसी स्थिति में नेपोलियन ने 1808 में पोप पर आक्रमण कर दिया और पोप को बंदी बना लिया। विश्व भर का ईसाई धर्म का धर्मगुरु पोप, और उसको नेपोलियन ने बंदी बना लिया। पोप पायस, इसका नाम था पोप पायस सप्तम, उसने नेपोलियन को ईसाई धर्म से बहिष्कृत घोषित कर दिया और उसका यह परिणाम हुआ कि पूरे यूरोप की जो ईसाई जनता थी वो नेपोलियन के विरुद्ध हो गई। नेपोलियन, याद करिए, नेपोलियन ने पोप के साथ एक संधि की थी, क्या नाम था? 1801 में पोप के साथ नेपोलियन ने कॉन्कॉर्डेट एक समझौता किया था, एक संधि की थी। लेकिन यहां जब पोप पायस सप्तम को नेपोलियन ने बंदी बना लिया तो सारे लोग उसके खिलाफ हो गए।
आगे चल करके 1812, वर्ष था 1812 का, जब रूस ने महाद्वीपीय व्यवस्था को मानने से इनकार कर दिया, क्योंकि रूस की अर्थव्यवस्था बुरी तरह से प्रभावित हो रही थी, तो नेपोलियन ने अपने मित्र रूस के ऊपर भी आक्रमण कर दिया। रूसी सेना पराजित हुई। रूसी सेना पीछे भागती जा रही थी, लेकिन अपने पीछे उसने क्विट एंड बर्न की पॉलिसी अपनाई। जितनी बस्तियां थी उनको गुजार दिया, जो खेत थे उनको आग लगा दिया, जिससे नेपोलियन की सेनाओं को कुछ भी ना मिल सके। नेपोलियन की सेनाएं रूस की सेना का पीछा करते करते रूस के भीतरी भाग में जा पहुंची, जहां उन्हें कीचड़ और सर्दी ने आ घेरा और नेपोलियन उस ऐसी प्राकृतिक विपत्ति में फंसा जहां नेपोलियन का अब पराभव चालू हो गया। तो 1812 से लेकर के 1814 और 15 तक का जो समय था वो नेपोलियन रूस के साथ और मित्र देशों के साथ युद्ध के ऐसे कुचक्र में फंसा जिससे उसकी पराजय हो गई। उसको हम नेपोलियन के बैटल ऑफ वाटरलू का एक अलग सेगमेंट होगा जिसमें आप उसे डिटेल से चर्चा करेंगे। तो इस तरह नेपोलियन की जो विजय अभियान का दौर था 1807 के बाद समाप्त हो गया और उसके बाद उसको धीरे धीरे असफलताओं ने आ घेरा और 1815 में बैटल ऑफ वाटरलू के बाद नेपोलियन को बंदी बना लिया गया और उसको पहले सेंट एल्बा द्वीप, बाद में उसे सेंट हेलेना भेज दिया गया, जहां उसकी 1821 में मृत्यु हो गई। तो मित्रों, ये थी नेपोलियन की विजय और नेपोलियन का अंतिम पराभव भी। विस्तार से जानने के लिए हम अलग से वाटरलू के ऊपर एक वीडियो में चर्चा करेंगे। आपको वीडियो कैसा लगा आप अपनी राय भी देंगे, चैनल को लाइक था सब्सक्राइब भी करते रहेंगे। थैंक्स।